नमस्कार दोस्तों, आप कैसे हैं? उम्मीद है कि ठीक होंगे और खुश होंगे। लोकसभा चुनाव में अब साल नहीं माह और दिन बचे हैं। घटता हर दिन लोकसभा चुनाव को हम सभी के बीच नजदीक ला रहा है। दोस्तों, बात आज ऐसी लोकसभा सीट की करूंगी जहां से लालू और उनका परिवार कभी नहीं जीता, लेकिन उनके सिपाही ने भारी जीत हासिल की। अब 2024 में लालू परिवार लगातार हार से ये सीट छोड़ने जा रहा है। अब इस सीट पर लालू के वर्तमान और पूर्व सिपाही के बीच संग्राम होने की उम्मीद जताई जा रही है। लालू के दोनों सिपाहियों ने तैयारी कस के शुरू कर दी है। patiliputra loksabha सीट 2024 में एक बार फिर से bihar की सियासत का केंद्र बनने को तैयार है। पिछले लोकसभा चुनाव में patiliputra loksabha सीट ने जिस राजनीतिक घमासान की वजह से पूरे देश का ध्यान आकर्षित किया था, इस बार भी ऐसा ही प्रतीत हो रहा है। कभी लालू के सिपहसालार रहे ramkripal yadav के सामने इस बार भी महागठबंधन प्रत्याशी के रूप में राजद की ओर से misa bharati की जगह Ritlal yadav हो सकते हैं। दोनों भावी प्रत्याशियों ने इसकी तैयारियां शुरू कर दी हैं। अब इस लोकसभा सीट का पूरा समीकरण समझिए। इस लोकसभा सीट में छह विधानसभा सीटें आती हैं। दानापुर, मनेर, फुलवारी, मसौढ़ी, पालीगंज, विक्रम इसमें शामिल हैं। करीब साढ़े सोलह लाख वोटरों वाली इस लोकसभा सीट पर लगभग पांच लाख यादव, तीन लाख भूमिहार और चार लाख कुर्मी वोटर हैं। सबसे ज्यादा प्रत्याशियों की इन जातियों पर नजर होती है। 2019 में ramkripal yadav को भाजपा और जदयू के गठबंधन होने के कारण तीन जातियों का बम्पर वोट पड़ा था। इस बार इन जातियों में कुर्मी का वोट ramkripal yadav के खाते से गायब हो जाएगा, क्योंकि कुर्मी समाज के नेता नीतीश कुमार हैं। नीतीश अभी राजद के साथ है। ये पूरा वोट राजद यानी महागठबंधन प्रत्याशी के पक्ष में जाने की पूरी उम्मीद है। अब यादव और भूमिहार वोटों पर दोनों प्रत्याशियों को बहुत मेहनत करनी पड़ेगी। देखिए, एनडीए और महागठबंधन दोनों के प्रत्याशी यादव जाति से हैं। इस जाति पर एक पक्षीय वोट किसी को भी मिलना बहुत मुश्किल है। वहीं भूमिहार वोट इन दोनों प्रत्याशियों के लिए निर्णायक साबित होंगे। जी हां, भूमिहार निर्णायक साबित होंगे। भूमिहार वोट तो ऐसे भाजपा के लिए जाना जाता है, लेकिन इधर के दिनों में राजद के ए टू जेड समीकरण और महागठबंधन के सत्ता में होने के कारण इस वोट पर सेंध मार हो सकती है।
वैसे भाजपा इस वोट को हिलने नहीं देगी, लेकिन भाजपा के प्रत्याशी ramkripal yadav के पक्ष में भूमिहार जाति खुश नहीं है। दो बार जीतने के बावजूद ramkripal yadav चुनावी वादों को पूरा नहीं कर सके, इसीलिए भूमिहार जातियों में नाराजगी है। भाजपा के लोगों को उम्मीद है कि नरेंद्र मोदी की एक दो सभा इन जातियों को एकजुट कर देगी। अब patiliputra loksabha के दोनों पूर्व प्रत्याशी की बात करें तो दोनों मजबूत दिखते हैं। दोनों प्रत्याशियों की जमीनी पकड़ काफी मजबूत है। बात करें वर्तमान सांसद ramkripal yadav की तो ये जननेता माने जाते हैं। इन पर अभी तक कोई आपराधिक दाग नहीं लगा है। छोटे बड़े सभी के लिए दरवाजा खोल कर रखते हैं। लगातार दो बार से जीत रहे हैं, लेकिन अब ramkripal yadav के लिए लोगों में नेगेटिव भाव आ रहे हैं। ऐसी कई बातें हैं जो 10 साल में पूरे नहीं हुए, इसीलिए लोगों में नाराजगी उभर कर सामने आने लगी है। वहीं महागठबंधन के संभावित प्रत्याशी दानापुर विधानसभा के विधायक ritalal yadav के होने की उम्मीद है। Ritlal yadav की राजनीतिक जमीन इधर के दिनों में काफी मजबूत हो गई है। जेल में रहते एमएलसी चुनाव जीते, फिर दानापुर से विधायक बन गए। इनकी राजनीतिक जमीन जितनी मजबूत है उतना ही आपराधिक जमीन भी मजबूत है। इन पर कई आपराधिक मामले चल रहे हैं। इनकी छवि एक बाहुबली नेता के तौर पर है। इनकी ये छवि शहरी क्षेत्रों में इनको काफी नुकसान पहुंचा सकती है। साथ ही अन्य जातियों में भी अगर बात करें तो इसका सीधा असर नजर आएगा। बाकी इनके पास कुर्मी और वाम दल का वोट एकमुश्त है। इन्हें ज्यादा मेहनत शहरी क्षेत्रों में करनी होगी। बहरहाल patiliputra loksabha सीट के बारे में अब तक की सबसे परफेक्ट जानकारी आप तक पहुंचाने का हमने पूरा प्रयास किया है। आगे भी अन्य लोकसभा की सीटों की जानकारी आप तक पहुंचाएंगे हम। इसके लिए आप पब्लिक ओपिनियन भारत को सब्सक्राइब जरूर कर लें और हाँ, अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर वॉच कर रहे हैं, देख रहे हैं, तो उसे भी फॉलो कर लें। नमस्कार।